अब देखो ये पोस्ट के बारे में बता दिया। अभी अगर ये वीडियो अगर वायरल हुआ, जो कि आप लोग कर दोगे मुझे पता है, तो इस पोस्ट का कट ऑफ फिर से बढ़ जाएगा। इस पोस्ट के ज़्यादा कट ऑफ आता नहीं है। हे गाइस, कैसे हो आप लोग? इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक पोस्ट के Job Profile के बारे में जो SSC CGL के अंडर में आता है। ठीक है, ये जो एक्सपीरियंस मैं आपको Job Profile के बारे में बता रहा हूँ, ये फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस है दोस्तों, क्योंकि इसी पोस्ट में अभी मैं वर्किंग हूँ। ठीक है, तो आप लोग बहुत सारे लोग बहुत पहले से पूछ रहे थे कि कौन से पोस्ट में वर्किंग हो, मैं बता नहीं रहा था। मैं सोचा कि एक वीडियो में बता दूंगा स्पेशली, तो मैं डिसाइड किया कि इसी वीडियो में मैं Job Profile के साथ मैं बता दूंगा। ठीक है, तो इसी पोस्ट में मैं वर्किंग हूँ, तो फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस जो भी मेरा एक्सपीरियंस है, लगभग एक साल डेढ़ साल हो गया मेरा इस पोस्ट में रह के, तो मेरा जो भी एक्सपीरियंस है, किस टाइप का जॉब है, ज़्यादा मतलब अंदर डीप में आपको नहीं बताने वाला क्योंकि वो ज़रूरत नहीं है, जितना आपको ज़रूरत है उतना चीज़ मैं बताऊंगा। ये जो पोस्ट है, इसका डेजिग्नेशन जो नाम है ये है Accountant और Junior Accountant. जब भी आप नोटिफिकेशन जब आता है या आप देखो जितने भी SSC CGL के अंडर में जितने सारे पोस्ट हैं उसमें आप देखो यहाँ एक लिखा होगा एस Accountant, मतलब CGDA या CAG के नीचे या ऊपर उसी लगभग वहीं पे लिखा होगा Accountant oblique Junior Accountant, और डिपार्टमेंट है Dept of Post, under आता है Ministry of Communication and IT के अंडर में ये चीज़ आता है। तो Job Profile की हम बात करते हैं। Job Profile से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो पोस्ट में मैं ज्वाइन किया था, ये SSC CGL 2017 के थ्रू मैंने ज्वाइन किया हुआ था, जिसका फाइनल रिजल्ट निकला नवंबर 15 2019 में निकला था इसका फाइनल रिजल्ट, और मैंने ज्वाइन किया था, मेरे को ज्वाइनिंग मिला था जून 2020 में। ठीक है, लगभग छः महीना प्लस, छः महीना प्लस हो गया ज्वाइनिंग, ज्वाइनिंग मिलते हुए। तो जून 2020 से अभी तक मैं वर्किंग हूँ उसी पोस्ट में। अभी नवंबर आ गया दोस्तों, अक्टूबर लास्ट है, नवंबर तो आ, आ ही गया, छोड़ो। तो अभी तक जितना भी एक्सपीरियंस है मैं उस आपके साथ शेयर करूँगा। तो ये वीडियो है उनके लिए है जो लोग स्पेशली यूपीएससी की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, क्योंकि मेरा मानना है कि UPSC Preparation वालों के लिए सबसे बेस्ट जॉब है, सबसे बेस्ट जॉब, सारे एस्पेक्ट से लेके सबसे बेस्ट जॉब है ये। एक एक करके मैं आपको डिस्कस करूंगा, ठीक है। सबसे पहले Job Profile, किस टाइप का जॉब है ये, डेस्क जॉब है या फील्ड जॉब है? दोस्तों ये कंप्लीटली प्योरली डेस्क जॉब है, आपको कहीं फील्ड में जाना नहीं होता, आपको ऑफिस में ही बैठ के काम करना होता है। वर्किंग आवर क्या है, टाइमिंग क्या है ऑफिस का, 10 से लेके 6। किसी किसी ऑफिस में 9:30 से 5:30 होता है और किसी किसी ऑफिस में 10 से 6 होता है। और ये 5 दिन, 5 डेज वर्किंग मतलब टाइमिंग है इसका। सैटरडे संडे हमेशा ऑफ रहता है, क्योंकि ये एक एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस है तो यहाँ पे सैटरडे भी ऑफ है। जितने भी सारे एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस होते हैं वहाँ पे सैटरडे ऑफ रहता है एक्स्ट्रा, और जितने भी सारे ऑपरेटिव ऑफिस होते हैं वहाँ पे सिर्फ संडे ही ऑफ रहता है, सैटरडे ऑफ नहीं रहता है।
जैसे कि मैं आपको बताऊँ, ये एक डिपार्टमेंट Post है। ये जो हम लोग जो जॉब कर रहे हैं ये Dept of Post के अंडर में आता है, लेकिन ये पोस्ट ऑफिस नहीं है। पोस्ट ऑफिस आपने ध्यान से देखा होगा, पोस्ट ऑफिस में सैटरडे भी ऑफिस खुला रहता है, सिर्फ संडे ही ऑफ रहता है। लेकिन हम लोग का जो ये ऑफिस है ये सैटरडे भी ऑफ है, क्योंकि ये हमारा एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस है। क्लियर? जॉब क्या है, क्या करना होता है यहाँ पे दोस्तों? ये जो ऑफिस है, देखो मैं आपको बता रहा हूँ इस ऑफिस का रेपुटेशन किस टाइप का है। ये जो ऑफिस में आपको जॉब मिलेगा, ये जो पोस्ट है, आपको एक ऑफिस में जो मिलेगा वो पूरे स्टेट में एक ही ऑफिस होता है। तो उस हिसाब से आप अंदाज़ा लगा दो इस जॉब का वैल्यू क्या है, इसका क्या रेपुटेशन है। पूरे स्टेट में अगर एक ही ऑफिस है और उसी में अगर आपको नौकरी मिले तो किस टाइप का जॉब है, अच्छा या बुरा है? आप सोचो, आप कमेंट सेक्शन में बताओ अच्छा है या बुरा है। तो इसका ऐसा सेटअप है कि हर एक स्टेट में एक एक ऑफिस है, ठीक है। जैसे कि मैं बताऊं, यूपी में लखनऊ में ऑफिस है, ठीक है, और दिल्ली में तो हेडक्वार्टर है, और बिहार में पटना में है, कोलकाता, वेस्ट बंगाल में कोलकाता में है, उड़ीसा में कटक में है, जो जहाँ पे मैं अभी वर्किंग हूँ, कटक में मैं वर्किंग हूँ, और ये मेरा होम स्टेट है, ठीक है। जैसे आंध्र प्रदेश के बारे में बात करें तो विजयवाड़ा में ऑफिस है, तेलंगाना के बारे में बात करें तो हैदराबाद में ऑफिस है, और महाराष्ट्र के बारे में बात करें तो नागपुर में ऑफिस है। जो जितने भी सब बड़े-बड़े सिटी में ऑफिस हैं, इसका एक ही ऑफिस है, इसका कोई अल्टरनेटिव नहीं है। तो आपको अगर, अगर आपने, आपको, आपने अगर इसका प्रेफरेंस डाला और आपको अगर ये जॉब मिला तो आपको जो भी स्टेट में मिलेगा बड़े ही सिटी में मिलेगा, क्योंकि एक ही ऑफिस है, आपको और कोई कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा नहीं है कि हर एक मतलब डिस्ट्रिक्ट में अलग-अलग ऑफिस है, ऐसा नहीं है। स्टेट में एक ही ऑफिस होता है। ये जो ऑफिस है दोस्तों, ये अकाउंट्स ऑफिस है, जिसको बोलते हैं पोस्टल अकाउंट्स ऑफिस। ये जो ये ऑफिस का काम है, जितने भी सारे पोस्ट ऑफिस है, जितने भी सारे एच ओ हैं, हेड ऑफिस जो होते हैं, हर एक देखो आप मतलब पोस्टल का एक हेड ऑफिस होता है, बहुत सारे एक स्टेट में बहुत सारे हेड ऑफिस होते हैं। तो हेड ऑफिस के अंडर में बहुत सारे जो गांव के जो पोस्ट ऑफिस होते हैं वो सब उनके अंडर में आते हैं। तो इस ऑफिस का काम है, इस ऑफिस के स्टाफ का काम है कि उनका ऑडिट और इंस्पेक्शन करना, अकाउंट्स काम और ऑडिट काम करना। मतलब अकाउंट्स काम भी होता है और ऑडिट भी होता है। ऑडिट कैसा होता है, यहाँ पे पर्टिकुलरली डेस्क जॉब है, लेकिन बीच बीच में इंस्पेक्शन इंस्पेक्ट भी नहीं पड़ता है। आपको क्या करना होता है कि आपको पर्टिकुलरली आपको अलाउड किया जाएगा, आपका एक टीम जाएगा, एच ओ, आप जाओगे कि उस पोस्टल, पोस्टल मतलब पोस्ट ऑफिस के जो एच है वहाँ पे आप जाओ और वहाँ पे आपको ऑडिट करना होता है, आपको हर चीज़ चेक करना होता है वहाँ पे।
लेकिन ये चीज़ मैंडेटरी नहीं है, ये ऑप्शनल है, आप पे डिपेंड करता है। आपको अगर मन है तो अपना नाम दो, मन नहीं है तो नाम देने की ज़रूरत नहीं है, आप ऑफिस में बैठ के काम करो। इस टाइप का जॉब है ये। तो और डिटेल में आपको अंदर नहीं बताऊँ क्योंकि कोई पॉइंट नहीं है वो सब चीज़ बताने का, जब आप आओगे आप समझ जाओगे, बस इतना जानना ज़रूरी है। तो जो भी आपका सिटी में आपका जॉब होगा वो ऑलमोस्ट वाई सिटी ही होता है, ठीक है। एक्स सिटी तो बहुत कम है लेकिन वाई सिटी बहुत ज़्यादा है। तो आपको जहाँ पे भी मिलेगा वो वाई सिटी है। अब मैं जहाँ पे वर्क कर रहा हूँ ये वाई सिटी है, लखनऊ वखनऊ जो भी हो, मतलब आपको जो भी स्टेट में मिला ऑलमोस्ट वाई सिटी ही होता है। और वाई सिटी का फ़ायदा ये है कि एच आर ए अभी के हिसाब से एटीन परसेंट है, ठीक है। और जेड सिटी क्या होता है कि वो नाइन परसेंट हो जाता है, मतलब बहुत कम हो जाता है एच आर ए। तो वाई सिटी में सही रहता है, आपको वो बेनिफिट है। और यहाँ पे आपको कम्युनिकेशन में कोई दिक्कत नहीं होगा वाई सिटी में, और हर चीज़ का सुविधा है यहाँ। वाई सिटी में आपको हर चीज़ का फैसिलिटी मिलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। आपको अच्छा घर मिल जाएगा, अच्छा मतलब हर चीज़ अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं होगा। अब बात आता है इसका वर्कलोड कैसा है, मतलब कितना लोड पड़ता है। मान लो कि आपको यूपीएससी का प्रिपरेशन कर, करना है या कोई भी स्टेट पीएससी का करना है या कोई भी एग्ज़ाम का प्रिपरेशन करना है, या तो आपको कोई एग्ज़ाम प्रिपरेशन नहीं करना है, आपको बस ज़िंदगी जीना है। तो आपके मन में क्वेश्चन उठ रहा होगा कि वर्कलोड कैसा है इस जॉब का। दोस्तों इस जो पोस्ट का जो वर्कलोड है ये मॉडरेट है, हाई बिल्कुल नहीं है और लो भी बिल्कुल नहीं है, मॉडरेट है। क्लियर? हाँ, ऐसा नहीं, कभी-कभी ऐसा नहीं है कि हमेशा मॉडरेट ही रहता है। ऐसा कभी-कभी टाइम आता है कि मान लो कि आपको थोड़ा ज़्यादा काम पड़ जाए, लेकिन ज़रूरी नहीं, ये नहीं है कि आपको डेली ही ज़्यादा काम करना है। हाँ, तीन चार दिन में एक बार आपको थोड़ा प्रेशर पड़ेगा, ठीक है। और जब मतलब बजट का लास्ट, लास्ट टाइम आता है तब आपको प्रेशर पड़ेगा, क्योंकि अकाउंट्स फाइनेंस डिपार्टमेंट में आता है दोस्तों, पैसों का कारोबार है। तो जब मार्च का महीना में ज़्यादा काम रहता है क्योंकि आपको हर चीज़ ख़त्म करना होता है, क्योंकि बजट ईयर नया स्टार्ट हो जाएगा फिर से अप्रैल एक तारीख से, तो उससे पहले आपको हर चीज़ ख़त्म करना है, तो उसका बस प्रेशर रहता है। मार्च महीने में थोड़ा ज़्यादा प्रेशर रहता है, बाकी पूरा मॉडरेट ही है, आराम से प्रिपरेशन कर सकते हो। मतलब अपना काम ख़त्म करके इवन आप ऑफिस में भी चाह के बैठ के पढ़ सकते हो, अपना पर्सनली किताब लेके पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। आपका पर्सनली टेबल होगा, पर्सनल सिस्टम होगा और आप बैठ के पढ़ो, आपको वहाँ पे कोई डिस्टर्ब करने वाला नहीं है। हाँ, लेकिन अपना अपना काम ख़त्म कर देना, अदरवाइज़ आपके सीनियर अगर पूछें तो ये काम हुआ है कि नहीं, अगर नहीं हुआ होगा और आप अपना पढ़ाई कर रहे हो तो दिक्कत हो सकता है। आप अपना काम ख़त्म कर दो और बैठ के पढ़ो, आपको कोई कुछ बोलने वाला नहीं है। अब बात करते हैं सैलरी। इसका सैलरी क्या है दोस्तों? ये जो पोस्ट है ये 2800 ग्रेड पे के अंडर में आता है। मतलब शुरुआती अब जब ज्वाइन करोगे ये 2800 ग्रेड पे का है, तो 2800 जो ग्रेड पे का है ना, वो जो स्टार्टिंग का जो उसका बेसिक होता है वो उनतीस हज़ार दो सौ होता है, two nine two double zero.
तो बेसिक है तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपको बेसिक ही मिलता है, डीए मिलेगा, डिपेंड करता है परसेंटेज के हिसाब से। जैसे कि अभी थर्टी वन परसेंट चल रहा है डीए, बेसिक का थर्टी वन, ठीक है, उस हिसाब से कैलकुलेशन करना। बेसिक उनतीस हज़ार दो सौ है और बेसिक का थर्टी वन परसेंट डी ए है। फिर H R A, H R A क्या है, वाई सिटी है, डिपेंड करता है एक्स वाई जेड पे। तो ये जो जॉब है ऑलमोस्ट सबका वाई सिटी में होता है, क्योंकि स्टेट में एक ही जगह पे जॉब होता है, एक ही ऑफिस होता है इसका पूरा स्टेट में, और वो बड़ा सिटी में ही होता है, तो लगभग आप वाई सिटी ही मान लो, तो एटीन परसेंट एच आर ए। फिर इसका आपको टी ए मिलता है, ट्रांसपोर्ट अलाउंस, तो वाई सिटी में ट्रांसपोर्ट अलाउंस दोस्तों अठारह सौ होता है, ठीक है, तो अठारह सौ ऐड रहेगा। उसके साथ साथ फिर और भी बहुत सारे अलाउंसेस हैं, फिर डिपेंड करता है, मतलब बहुत सारी चीज़ें होता है। फिर उसका डिडक्शन भी होता है, जैसे कि आपका एन पी एस कट होगा, और ऑफिस में आपका कोई क्लब व्लब वगैरह है उसका भी थोड़ा थोड़ा कट होता रहता है। तो बहुत सारा डिडक्शन है, ज़्यादा डिडक्शन नहीं होता है, वही लगभग चार पाँच हज़ार का डिडक्शन उससे ज़्यादा नहीं होता है। तो अभी का अगर आप लोग पूछो तो मैं बता दे रहा हूँ, अभी का मेरा इन हैंड जो है वो फोर्टी टू प्लस है वाई सिटी में, ठीक है, फोर्टी टू प्लस इन हैंड है। मैं ग्रॉस लगभग फिफ्टी फिफ्टी टच करता है ग्रॉस, क्लियर, हाँ फिफ्टी शायद, आइडिया नहीं है, लेकिन इन हैंड मेरे को फोर्टी टू प्लस ही मिलता है अभी। और इसका जो बेसिक है ये हर साल बढ़ता रहता है। आपने अगर देखा होगा सेवन सी पी सी का वो जो एक मैट्रिक्स टेबल होता है लेवल फाइव, अट्ठाईस ग्रेड पे जो है लेवल फाइव पे आता है। लेवल वन से स्टार्ट है, लेवल वन जो है दोस्तों वो है एम टी एस, ठीक है, level two L D C, level three वही एल डी सी में आता है, लेवल फोर यू डी सी में आ जाता है, लेवल फाइव ये Junior Accountant या Accountant में आता है। तो लेवल फाइव आप जब तक आपका प्रमोशन नहीं हुआ आप वो लेवल फाइव पे ही रहोगे, तो लेवल फाइव के नीचे नीचे आप आते रहोगे, आपका पे बढ़ता रहेगा थ्री थ्री परसेंट हर साल। मान लो कि आपने ज्वाइन कर लिया इस महीने अगस्त, अगस्त सॉरी नवंबर में आपने ज्वाइन किया, तो रूल के हिसाब से आप जब आप ज्वाइन किए उसका मिनिमम सिक्स मंथ जब होगा आपका इंक्रीमेंट होगा। तो इंक्रीमेंट हम हमेशा जनवरी में होता है और जुलाई में होता है, ठीक है, ये दोनों डेट फिक्स है। तो जनवरी में तो आपका नहीं होने वाला क्योंकि मिनिमम सिक्स मंथ हो नहीं रहा है जनवरी में, तो आपका जो सिक्स मंथ बन रहा है वो है जुलाई में। तो फर्स्ट जुलाई 2022 में आपका फर्स्ट इंक्रीमेंट होगा, मतलब उनतीस हज़ार दो सौ में आप ज्वाइन किए, आपका पहला इंक्रीमेंट है तीस हज़ार सौ। फिर आपका नेक्स्ट जुलाई फिर से बढ़ेगा, इकतीस हज़ार हो जाएगा, फिर नेक्स्ट जुलाई और एक बढ़ेगा, इकतीस हज़ार नौ सौ हो जाएगा। तो ऐसा आपका बढ़ता रहेगा नेक्स्ट प्रमोशन तक। तो जैसे कि मैंने बताया ये वाई सिटी में है तो अच्छा खासा पैसा मिल जाता है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, मतलब आराम से। ऐसा नहीं है कि आप मतलब बी एम डब्ल्यू ही चलाओ या बड़े-बड़े गाड़ी चलाना स्टार्ट करो, लेकिन अच्छा खासा मिलता है, मतलब survival is taken care of. और वैसे जितना भी मतलब जितना काम करना होता है उस हिसाब से अच्छा बहुत खा बहुत अच्छा सैलरी है, क्योंकि मैंने देखा होगा कि लोग दस-दस हज़ार में कॉर्पोरेट सेक्टर में कितना काम करते हैं, अगर उस हिसाब से अगर देखा जाए तो उतना काम नहीं है, और उस हिसाब से पैसा देखा जाए तो बहुत पैसा है। तो अल्टीमेटली दोस्तों काम करने में मज़ा आता है और काम पे बस मज़ा आता है, सैलरी तो मिलना ही है एनी how, बस काम पे ध्यान दो, काम करने में बड़ा, बड़ा मज़ा आता है। और मैं चाहता हूँ कि आप लोग ज्वाइन करो डेफिनेटली इस पोस्ट को। अभी प्रमोशन एस्पेक्ट के बारे में बात करते हैं, इसका प्रमोशन क्या है? इसका ज़्यादा कुछ प्रमोशन है नहीं दोस्तों। ये इसका मैं कॉन साइड एक बोल सकता हूँ, एक नेगेटिव साइड बोल सकता हूँ कि इसका प्रमोशन ज़्यादा है नहीं। मान आप ज्वाइन किया लेवल फाइव में, अट्ठाईस सौ ग्रेड पे में आप ज्वाइन किए, तो इसका जो पहला प्रमोशन है वो है तीन साल के बाद। आप जब ज्वाइन करोगे उसके तीन साल के बाद आपका पहला प्रमोशन मिलेगा। डिपेंड करता है वैकेंसी के ऊपर, ठीक है। ऑलमोस्ट अभी वैकेंसी खाली हो रहा है तो प्रमोशन मिल जाता है तीन साल के बाद। आप ज्वाइन होते हो Junior Accountant में और तीन साल के बाद आप सीनियर Accountant बन जाओगे, जो कि बयालीस सौ ग्रेड पे का है, ठीक है। लेवल सिक्स चले जाओगे, लेवल फाइव अट्ठाईस सौ है, लेवल फाइव अट्ठाईस सौ है, लेवल सिक्स है बयालीस सौ ग्रेड पे। बयालीस सौ ग्रेड पे मतलब आप ग्रुप बी में चले गए, ग्रुप बी नॉन गैजेटेड, ठीक है। जो डबल ए पोस्ट होता है दोस्तों वो होता है ग्रुप बी गैजेटेड, जो कि अड़तालीस सौ होता है, ठीक है। तो बयालीस सौ स्टार्ट है ग्रुप बी से। लेकिन आपको सीनियर Accountant बनने से पहले एक कंफर्मेशन एग्जाम देना होता है। कंफर्मेशन एग्जाम क्या है? हमने, हम ज्वाइन किए SSC CGL through में हमने ज्वाइन किया, लेकिन हमने उस डिपार्टमेंट के लिए या उस नौकरी के लिए कोई एग्जाम नहीं दिया है, हमने कोई अकाउंट्स पढ़ाई हमने नहीं किया, कोई कुछ भी हमने पढ़ा नहीं है। तो वहाँ पे क्या है कि उनका एक रूल है कि आपको जब ज्वाइन किए उसके एक साल या दो साल के अंदर आपको जब कंफर्मेशन एग्ज़ाम आपका डेट निकलेगा, आपको एक कंफर्मेशन एग्ज़ाम क्लियर करना होता है। आपको उसको क्लियर करने के लिए चार चांस मिलेगा, चार चांस मिलेगा। मतलब अगर आप पहला में फेल हो गए कोई दिक्कत नहीं है, दूसरा में फेल हो गए कोई दिक्कत नहीं, तीसरा में फेल हो गए कोई दिक्कत नहीं, चौथा में फेल हो गए तो दिक्कत ये है कि आपका उसके बाद इंक्रीमेंट बंद हो जाएगा। हर साल जो इंक्रीमेंट होता है बेसिक का वो बंद हो जाएगा और प्रमोशन भी नहीं होगा, दिक्कत वो है। लेकिन ऐसा नौबत आता नहीं है दोस्तों, हर एक का फर्स्ट अटेम्प्ट में ही क्लियर हो जाता है क्योंकि उतना डिफिकल्ट नहीं है, आपको नॉर्मल चीज़ है हर चीज़, ठीक है। आप जब काम करना स्टार्ट कर दोगे, चीज़ें जानना स्टार्ट कर दोगे, तो आपको वो चीज़ समझ में आ जाएगा और एग्ज़ाम आपके लिए डिफ़िकल्ट नहीं रहेगा। तो हम लोग का पूछो, हम लोग जब ज्वाइन किए हैं जून 2020 में, हम लोग का अभी तक कंफर्मेशन एग्ज़ाम नहीं हुआ है, जो कि 2022 में होने वाला है। तो इसका प्रमोशन क्या है कि सबसे पहला प्रमोशन है सीनियर Accountant का प्रमोशन, जो कि आपको तीन साल जब से ज्वाइन किए उसके तीन साल के बाद आपको प्रमोशन मिलेगा। उसके बाद नेक्स्ट ऑटोमेटिक प्रमोशन नहीं है, उसके बाद जो प्रमोशन है दोस्तों वो है डबल ए ओ का प्रमोशन। और डबल ए ओ एक ऑफिसर कैडर में आ जाता है, जिसके लिए हमको एक एग्ज़ाम देना होता है जिसका नाम है SAS, S A S, SAS exam देना होता है। वो एग्ज़ाम देने के बाद ही आप असिस्टेंट अकाउंट्स ऑफिसर बन सकते हो, लेकिन उसके लिए वैकेंसी आना ज़रूरी है और वैकेंसी दोस्तों बहुत कम आता है इसका, ठीक है। लास्ट टाइम आया था 2018 में, 2018 से पहले 2010 से पहले एक कहीं आया था, मतलब बहुत टाइम लगता है इसका वैकेंसी आने में, और शायद निकालते भी नहीं, शायद जानबूझ के, I don't know, but vacancy नहीं आता, बहुत कम आता है इसका। तो जब तक आप सीनियर Accountant हो आप उसी में आपका कंटिन्यू होगा, जब तक वैकेंसी नहीं निकला, आप एग्जाम नहीं दिए, डबल ए आप नहीं बन सकते, आपको उसी लेवल सिक्स कैडर में ही रहना पड़ेगा। तो प्रमोशन के मामले में मैं आपको इसका एक नेगेटिव बोलूँगा कि जिनको प्रमोशन चाहिए, दबा दबा के प्रमोशन चाहिए, तो शायद वो जॉब, ये जॉब उनके लिए ना हो, क्योंकि इतना ज़्यादा प्रमोशन नहीं है। क्योंकि जब तक आप डबल ए नहीं बनोगे आगे आप कंटिन्यू नहीं कर पाओगे। एक बार डबल ए बन गए उसके बाद आपको कोई एग्जाम देने की जरूरत नहीं, आपका ऑटोमेटिकली प्रमोशन होता रहेगा। डबल ए के बाद तीन साल के बाद आप ए ओ बन जाओगे, अकाउंट्स ऑफिसर बन जाओगे, और फिर उसका तीन चार साल के बाद नेक्स्ट प्रमोशन है। तो जो यंग एज में, जो स्टूडेंट यंग एज, मान लो कि इक्कीस बाईस साल में जिसने इस पोस्ट में ज्वाइन कर लिया, तो वो रिटायर्ड आराम से डेप्यूटी डायरेक्टर में हो जाएगा। मतलब वो रिटायर्ड होते होते वो डेप्यूटी डायरेक्टर पोस्ट में पहुंच चुका होगा। और इस ऑफिस का हेड जो है वो डायरेक्टर होते हैं, तो आप डेप्यूटी डायरेक्टर तक पहुंच जाओगे। डायरेक्टर तक तो नहीं पहुंच सकते, डायरेक्टर यूपीएससी बेच है, अलग है, डेप्यूटी डायरेक्टर तक आप पहुंच जाओगे। तो दोस्तों ये रहा इसका प्रमोशन। अब हम बात करते हैं इसका एक सबसे बेस्ट पॉइंट ये है कि लाइफ टाइम सेम ऑफिस है। मान लो कि आपका स्टेट है यूपी, आप यूपी से बिलोंग करते हो और आपको मिल गया लखनऊ। अब यूपी में लखनऊ में ऑफिस है, आपको मिला लखनऊ। अब लखनऊ एक बार मिल गया ना तो आपका ट्रांसफ़र नहीं होने वाला, आप हमेशा वहीं पे रहोगे, लखनऊ में ही रहोगे और वहीं उसी ऑफिस में रहोगे। ये एक प्रो है, सबसे बेस्ट प्रो है, जिसका अगर होम स्टेट मिल गया तो। अब क्या है कि जिसको अगर होम स्टेट नहीं मिला, क्या दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं है कि एक प्रोविज़न इसमें है कि आप जब से ज्वाइन हुए उसके दो साल, आपका एक प्रोबेशन पीरियड खत्म होने के बाद आप ट्रांसफ़र ले सकते हो रूल थर्टी एट में। रूल थर्टी एट में आप ट्रांसफ़र ले सकते हो अपने स्टेट में, जहां आप जाना चाहते हो आप जा सकते हो। लाइफ टाइम में, मतलब पूरे कैरियर में, जॉब के पूरे कैरियर में आप दो ही बार रूल थर्टी एट यूज कर सकते हो। आपको दो ही चांस मिलता है, इसके बाद आपको नहीं मिलेगा रूल थर्टी एट ट्रांसफ़र। मान लो कि आप, आपका कट ऑफ, मतलब आपका मार्क कम आया, आपको जो स्टेट आप जानना चाहते थे आपको वो स्टेट नहीं मिला और कोई मिला, कोई दिक्कत नहीं, आप जाओ ज्वाइन कर लो, दो साल के बाद अपना स्टेट आप आ सकते हो। ये चीज़ है यहाँ पे और ये अच्छा चीज़ है। लेकिन रूल थर्टी एट का ये क्या है कि आप मान लो कि रूल थर्टी एट में आप ट्रांसफ़र ले लिए, तो मान लो कि आप सीनियर Accountant बन गए वहाँ पे, जहाँ आप ज्वाइन किए वहाँ तीन साल आपका कंप्लीट हो गया और आप वहाँ आपका आपका प्रमोशन भी हो गया, आप सीनियर Accountant बन गए। लेकिन जब आप रूल थर्टी एट ट्रांसफ़र ले लोगे अपने स्टेट के लिए, तो वहाँ आपका सबसे पहले डिमोशन होगा, मतलब आप सीनियर Accountant से Junior Accountant बन जाओगे, फिर वहाँ से आप रिलीव होके अपने स्टेट के जो ऑफिस है वहाँ पे जाओगे और वहाँ जितने भी Junior Accountant होंगे सबसे जूनियर आप होगे। ये इसका प्रॉब्लम है कि आप जूनियर बन जाओगे सबसे, लेकिन आपका पे में कोई कमी नहीं होगा। वहाँ पे जो आपका पे होगा, जो पे आपका लास्ट पे होगा, आपका वही पे मतलब कंटिन्यू होगा, जिसे हम बोलते हैं पे प्रोटेक्शन। ठीक है, गवर्नमेंट में एक पे प्रोटेक्शन होता है, वही चीज़ कंटिन्यू होगा, आपका पे वही रहेगा, लेकिन आप सबसे जूनियर हो जाओगे। Junior Accountant, आपका सीनियर Accountant से पहले डिमोशन हो जाएगा, फिर आप वहाँ से रिलीव हो गए और वहाँ जब ज्वाइन करोगे सबसे नीचे सबसे जूनियर आप बन जाओगे वहाँ पे, जो जितने भी जो Junior Accountant है सबसे जूनियर आप ही रहोगे वहाँ पे। फिर आपको वहाँ तीन साल लगेगा फिर से सीनियर Accountant बनने में। लेकिन जब आप वहाँ पे सीनियर Accountant बनोगे आपका पे फिर से नया नहीं होने वाला, आपका पे वही कंटिन्यू होगा। अब क्वार्टर क्या है, क्वार्टर मिलता है कि नहीं जानना, कुछ लोग जानना चाहें कि इसमें क्वार्टर मिलता है कि हाँ, इसमें क्वार्टर मिलता है, आराम से मिल जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, कभी-कभी क्या होता है कि वैकेंसी नहीं होता, खाली नहीं होता, नहीं मिलता है, लेकिन क्वार्टर मिलता है। अब क्वार्टर मिला तो आपको एच आर ए नहीं मिलेगा, अगर आप क्वार्टर नहीं लेना चाहते हो तो आपको एच आर ए मिलेगा। तो मेरा सजेशन है कि आप एच आर ए लो और बाहर आराम से अच्छा घर में रह सकते हो। जितना एच आर ए मिलता है ना उतना में अच्छा घर में रह सकते हो और आपके पैसे भी बचेंगे अगर आप पैसा सेव करना चाहते हो तो। क्वार्टर में रहोगे दोस्तों, क्वार्टर उतना अच्छा नहीं होता यार, मतलब आप मतलब हाई फाई क्वार्टर आप लोग अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हो, क्वार्टर उतना अच्छा होता नहीं है, क्योंकि एक बार क्वार्टर ले लिए तो आपको एच आर ए बिल्कुल नहीं मिलेगा। मान लो कि एक टाइम आएगा आपको एच आर ए मिलेगा नौ दस हज़ार और आप क्वार्टर लोगे तो आपका स्ट्रेट नौ दस हज़ार गया। नौ दस हज़ार में आप बहुत अच्छा घर में रह सकते हो, नौ नौ दस हज़ार खर्चा करो लेकिन बहुत अच्छा घर में रह सकते हो, लेकिन उस लेवल का क्वार्टर आपको नहीं मिलेगा। मैं पर्सनली अलग रहता हूँ, मैं क्वार्टर में नहीं रह रहा हूँ। क्वार्टर है लेकिन मैं पसंद नहीं करता हूँ क्वार्टर में रहना, मैं अलग ही रेंट में रहता हूँ। तो दोस्तों ये रहा पूरा Job Profile इस जॉब के बारे में। ज़्यादा काम नहीं है, मॉडरेट काम है, कभी-कभी प्रेशर पड़ता है, डिपेंड करता है किस सेक्शन में आप काम कर रहे हो। ऑफिस में बहुत सारे सेक्शन होते हैं, लगभग 25 से 30 सेक्शन होते हैं ऑफिस में, अलग-अलग सेक्शन का अलग-अलग काम है। आपका किस सेक्शन में पड़ा हुआ है वो डिपेंड करता है। अब सेक्शन हमेशा कांस्टेंट नहीं होता, हर 2-3 साल में आपका सेक्शन चेंज हो जाएगा। कहाँ ज़्यादा काम कहाँ कम काम डिपेंड करता है। और ज़्यादा काम जहाँ पे भी, जिस सेक्शन में भी ज़्यादा काम है ना, वो कॉन्स्टेंटली ज़्यादा काम नहीं होता है। 3-4 दिन में, 5 दिन में एक बार आपको ज़्यादा काम पड़ेगा, लेकिन बाकी टाइम हमेशा मॉडरेट ही होता है। तो अच्छा जॉब है। अभी मैं बता रहा हूँ, ये वीडियो देखने के बाद इस पोस्ट का कट ऑफ बहुत ज़्यादा जाने वाला है। जैसे कि डिविजनल Accountant के बारे में किसी को नहीं पता था, लेकिन जब डिविजनल Accountant के बारे में सबको पता, पता चलना स्टार्ट हो गया कि होम स्टेट में आपको मिल सकता है और कम काम है, ज़्यादा मतलब स्ट्रेस नहीं है, UPSC Preparation के लिए सबसे बढ़िया है। अब देखो ये पोस्ट के बारे में बता दिया। अभी अगर ये वीडियो अगर वायरल हुआ, जो कि आप लोग कर दोगे मुझे पता है, तो इस पोस्ट का कट ऑफ फिर से बढ़ जाएगा। इस पोस्ट का ज़्यादा कट ऑफ जाता नहीं है, लेकिन डेफिनेटली बढ़ जाएगा, क्योंकि ये एक बहुत ही अच्छा जॉब है। एक स्टेट में एक ही ऑफिस होता है, उसका रेपुटेशन अलग ही लेवल का है, और आप एक Accountant हो जो आप हमेशा ऑडिट कर सकते हो। आपका जो काम है आप ऑडिट करने वाला काम है, ऑडिट करते हो, अकाउंट करते, अकाउंट्स काम करते हो आप।
अगर आप कोई भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करना चाहते हो, अगर आप फ्यूचर प्लानिंग कर रहे हो कि मेरे को एक जॉब लेना है और उसके बाद मेरे को समय चाहिए और मैं यूपीएससी प्रिपेयर कर सक-, प्रिपरेशन कर सकता हूँ, कोई भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर सकता हूँ, या करियर में कुछ भी आपको परस्यू करना है अलग से जिसका, जिसके लिए आपको काम मतलब टाइम चाहिए, तो I think this is the best job for you. ये मेरा सजेशन है और ये मेरा फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस है क्योंकि मैं अभी प्रेजेंटली इसी में वर्किंग हूँ। और देखो मेरा, मेरा एम था कि मैसेज स्प्रेड करना है, सबको गाइड करना है, सबका कहीं ना कहीं आँख खोलना है आप सबका। ये मेरा हमेशा से एम रहा और मैंने सोचा कि यार मैं कहीं ना कहीं अगर जॉब किया तो मैं ये चीज़ को कहीं बंद नहीं करूँगा, इस चीज़ को मैं हमेशा कंटिन्यू रखूँगा और अभी भी मैं इस चीज़ को कंटिन्यू रख रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि ऑफिस में बैठ के ये सब चीज़ करता हूँ, ऑफिस में अपना काम करता हूँ, मैं घर में आके ये सब चीज़ करता हूँ। ऑफिस में इतना स्ट्रेस होता नहीं है कि घर में आके मेरे को ज़्यादा सोना पड़ता है या मतलब ज़्यादा स्ट्रेस फील होता है या सर दर्द करता है, ऐसा कुछ है नहीं। ऑफिस जैसा ख़त्म हुआ मैं मुझे कुछ ऐसा मतलब स्ट्रेस फील होता नहीं है, आराम से घर में आके फ्रेश होके अपना वीडियो बनाने का काम मैं कर सकता हूँ और करता रहता हूँ अभी भी। सो दोस्तों ये रहा टोटली इन्फॉर्मेशन। अब आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है कि आप इस पोस्ट को ऑप्ट करना चाहते हो या नहीं करना चाहते हो। मेरे हिसाब से करना चाहिए। आपका जो भी स्टेट है आपको अपना स्टेट में मिल जाएगा अगर आपने अच्छा मार्क लाया हुआ है। Thank you so much for watching this video. अगर आपका कुछ भी ओपिनियन है, कुछ भी बोलना है, कमेंट सेक्शन में बोल देना, मैं पढ़ूंगा और हो सके तो मैं इसको रिप्लाई डेफिनेटली दूंगा। Thank you so much.